गाइस, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। हेलो फ्रेंड्स, मैं शेखर सक्सेना आप सभी का अपने चैनल मैथ्स वाला में हार्दिक स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, यदि आप मेरे चैनल पर अभी नए जुड़े हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। ओके फ्रेंड्स, आशा करता हूँ कि आज मैं जो शिक्षण योजना आपके लिए लेकर आया हूँ वो आपको पसंद आएगी और यह आपके लिए फ्यूचर में हेल्पफुल भी रहेगी। सो फ्रेंड्स, चलते हैं आज की शिक्षण योजना में। यह योजना कक्षा छः के लिए है, जिसका विषय कृषि विज्ञान, प्रकरण मुख्य फसलों की खेती, पाठ सात, डे वन, समय चालीस मिनट। लर्निंग आउटकम, बच्चे ऋतुओं के अनुसार फसलों को वर्गीकृत कर लेते हैं तथा उन्हें पहचान भी लेते हैं। बच्चे धान की पौधशाला तैयार करने, रोपाई करने की विधि का विधि बता लेते हैं। बच्चे मुख्य रोग व कीटों को भी पहचान लेते हैं। सीखने सिखाने की सामग्री, पाठ्यपुस्तक, श्यामपट्ट, चौक, दीक्षा ऐप की सामग्री। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया, इसमें तीन कॉलम है, चरण, समय, आकलन के तरीके। चरण में पहला पॉइंट, शिक्षण के प्रारंभ में शिक्षक छात्रों से कुछ प्रश्न पूछते हैं, जैसे आप में से किन बच्चों के घर खेती का कार्य होता है? छात्रोत्तर छात्र उठाते हैं। इस समय आपके खेत में कौन सी फसल या अनाज लगा है? गेहूं, सरसों, गन्ना आदि। धान की कटाई के बाद हम दोबारा धान की बुवाई क्यों नहीं करते हैं? धान को ज़्यादा पानी चाहिए। धान की बुवाई किस ऋतु में करते हैं? बरसात में। ऋतुओं के अनुसार फसलों को कितने भागों में बांटा गया है? आज हम ऋतु और मौसम के अंतर को समझते हुए ऋतु के अनुसार फसलों के उगाने के बारे में ज्ञान प्राप्त करेंगे। सेकंड पॉइंट है शिक्षण के दौरान। सर्वप्रथम शिक्षक ऋतु और मौसम को स्पष्ट करने के लिए कुछ प्रश्न छात्रों से पूछेंगे। इस समय कौन सा महीना चल रहा है? नवंबर। इस समय मौसम कैसा है? ठंडा। मौसम किस तरह से बदलता है? कभी धूप, कभी छाँव, कभी बारिश। क्या ऐसा हो सकता है कि दो दिन ठंड पड़े फिर तेज गर्मी आ जाए कि हम पंखा कूलर चलाएं? नहीं। ऐसा क्यों नहीं होता है? क्योंकि ठंड शुरू हो गई है।
ठंड कब तक रहती है? कई महीनों तक, होली तक। लंबे समय तक एक सी मौसम की दिशा को क्या कहते हैं? शिक्षक छात्रों को स्पष्ट करते हैं कि आज सुबह हल्की ठंड, धुंध का होना, कुछ समय बाद हल्की धूप, कभी-कभी हवा का चलना, बादल आ जाना, यह सभी स्थितियाँ आज का मौसम है। मौसम का संबंध एक दिन से होता है क्योंकि एक दिन में ही मौसम कई बार बदल सकता है। जैसे कभी धूप हल्की या तेज, अचानक बादल आना, हवा का तेज चलना या नहीं चलना आदि। इसी तरह का मौसम जब लंबे समय तक रहता है तब उसे ऋतु कहते हैं। इस प्रकार यह ठंडा मौसम जाड़े की ऋतु का है। श्यामपट्ट कार्य। शिक्षक मौसम ऋतु दोनों में अंतर, भारत में ऋतुएँ तथा ऋतुओं को के अनुसार फसलों का विभाजन लिख कर समझाएँगे। छात्र कार्य अपनी संचिका में लिखेंगे। शिक्षण के बाद शिक्षक छात्रों से प्रश्न पूछकर पुनरावृत्ति कराएँगे। जैसे मौसम किन तत्वों पर निर्भर होता है? ताप, हवा, वर्षा, बादल आदि। मौसम की दशा कितने समय की होती है? प्रतिदिन। ऋतु किसे कहते हैं? एक प्रकार के मौसम के की लंबे समय की दशा को। ऋतुओं के नाम बताइए। जाड़ा, गर्मी, बरसात। ऋतु की दशा कितने समय की होती है? कई महीनों की। ऋतुओं के अनुसार फसलों को कितने भागों में बांटा गया है? रबी, जायद, खरीफ। गृह कार्य। सभी छात्र मौसम, ऋतु, फसलों के प्रकार याद करके आएँगे। शिक्षक की आगामी योजना। शिक्षक शेष पाठ्य पुस्तक शिक्षक शेष पाठ्य वस्तु के शिक्षण हेतु अगले दिवस की योजना का निर्माण करेंगे। अब आप देखिए डे टू, लर्निंग आउटकम पूर्ववत रहेगा। सीखने सिखाने की सामग्री, पाठ्य पुस्तक, श्यामपट्ट चौक। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया तीन कॉलम है, चरण, समय, आकलन के तरीके। इसमें पहला पॉइंट है चरण में शिक्षण के आरंभ में शिक्षक गत दिवस की विषय वस्तु से संबंधित प्रश्न पूछेंगे। इसकी समय अवधि पाँच मिनट की होगी। आकलन के तरीके छात्रोत्तर। जैसे प्रतिदिन की वातावरण की दशा को क्या कहते हैं? मौसम। लंबे समय तक एक से मौसम की दशा क्या कहलाती है?
ऋतु। ऋतुओं के अनुसार तीन फसलें कौन कौन सी हैं? रबी, जायद, खरीफ। गेहूँ और धान किस फसल के अनाज हैं? गेहूँ रबी और धान खरीफ। उत्तरों पर छात्रों की प्रशंसा व त्रुटि निवारण करना। सेकंड पॉइंट है शिक्षण के दौरान पाठ्यपुस्तक की सहायता से पाठ पढ़वाते हुए निम्न बिंदुओं पर चर्चा व विषय वस्तु स्पष्टीकरण। इसकी समय अवधि 20 मिनट, छात्रोत्तर व सहभागिता। जैसे धान की खेती, मक्का की उन्नत खेती, अरहर, गेहूँ, मक्का, आलू, सरसों, उड़द, मूंग की खेती संबंधी प्रत्येक बिंदु पर चर्चा व स्पष्टीकरण। शिक्षण के अंत में शिक्षक पाठ्यांत अभ्यास प्रश्नों के उत्तर छात्रों से स्वयं खोजने को कहेंगे व पारस्परिक चर्चा द्वारा छात्रों से उत्तर पूछते हुए प्रश्न हल करवाएँगे। इसकी समय अवधि 10 मिनट। गृह कार्य, छात्र प्रश्नों के उत्तर याद करके आएँगे। इसकी समय अवधि पाँच मिनट की होगी। शिक्षक की आगामी योजना, शिक्षक द्वारा नए पाठ के शिक्षण हेतु योजना का निर्माण करना। नोट, पाठ्य वस्तु विस्तृत होने के कारण शिक्षक इस पाठ को अपनी आवश्यकता अनुसार व सुविधा अनुसार तीन चार दिवसों में पूर्ण करा सकते हैं। प्रतिदिन पिछली विषय वस्तु की पुनरावृत्ति कराते हुए नवीन विषय वस्तु स्पष्ट की जाएगी व आवश्यकता अनुसार लेखन कार्य कराया जाएगा। ओके फ्रेंड्स, एट लास्ट मैं आपसे अनुमति लेना चाहूँगा। इसी तरह की अन्य योजनाओं को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और हाँ फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों में शेयर भी करें। Thank you.
Guys अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। Thank you.